सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें रोज़ की रोज़ नई नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि नींबू चाय हमें क्यों पीनी चाहिए। अक्सर हम लोग नींबू को सलाद के रूप में इस्तेमाल करते हैं। नींबू पानी पीने से भी हमें बहुत ऊर्जा मिलती है। इसी तरह से नींबू की अगर हम चाय पियेंगे तो ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। लेमन टी को स्वादिष्ट और बढ़िया बनाने के लिए इसमें सही मात्रा में नींबू मिलाना बहुत ही ज़रूरी होता है। बाकी के सॉफ्ट ड्रिंक की तुलना में लेमन टी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं लेमन टी से कौन कौन से फ़ायदे होते हैं। नींबू शरीर में मौजूद सारे विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालता है, जिससे आप कई तरह से होने वाली बीमारियों के इन्फेक्शन से बच सकते हैं। इसके अलावा इस चाय को पीने से आप तरोताज़ा महसूस करेंगे। लेमन टी का इस्तेमाल करने से आपको सर्दी जैसी समस्याएं नहीं होंगी। ये शरीर के प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और साथ ही आपको सर्दियों के मौसम में गर्म भी रखता है। अगर आप रोज़ाना लेमन टी का सेवन करते हैं तो ये आपके मानसिक स्वास्थ्य के लिए भी बहुत बेहतर है। इससे आपका मूड हमेशा खुशनुमा बना रहेगा। नींबू एक नेचुरल एंटीसेप्टिक है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं। अगर आप नियमित रूप से लेमन टी का सेवन कर रहे हैं तो आपको कई तरह के इन्फेक्शन से बचाएगा। नींबू आपके शरीर के टॉक्सिन को बाहर निकालकर आपके पेट के पाचन तंत्र को एकदम दुरुस्त रखता है। नींबू में सिट्रिक एसिड होता है जो पाचन को ठीक रखने के साथ साथ पथरी की समस्या को भी दूर करता है। शरीर का ग्लूकोज लेवल ठीक रखने के लिए इंसुलिन की ज़रूरत होती है। हाल ही में हुए एक रिसर्च के अनुसार लेमन टी आपकी इंसुलिन एक्टिविटी को ठीक रखता है, जिससे डायबिटीज़ का खतरा कम होता है। लेमन टी में सारे एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। इसके साथ ही इसमें पॉलीफिनोल और विटामिन सी भी अधिकता में होता है, जिससे यह शरीर में कैंसर सेल्स को बनने से रोकता है। इसलिए इस चाय का नियमित सेवन करना बहुत ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स, ये थे लेमन टी के फ़ायदे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।